है आपका स्वागत है। मैं Rizwan Parmar, artist, business consultant और टीम डॉक्टर विवेक बिंद्रा बड़ा बिजनेस। आज तीन Core Values के बारे में बात करूंगा, जिसमें से कोई ना कोई हर एक बिजनेस में यूज होती है। आप कोई भी एक चश्मे की ब्रांड के बारे में सोचिए, आपके दिमाग में रेबेन, लेंसकार्ट जरूर आया होगा। आप बर्गर के बारे में सोचिए, बर्गर के बारे में सोचते ही आपके दिमाग में मैकडोनल्ड्स, बर्गर किंग जरूर आए होंगे। आप पिज़्ज़ा के बारे में सोचिए, पिज़्ज़ा हट, डोमिनोज ज़रूर आपके दिमाग में आए होंगे। कोई घड़ी, रिस्ट वॉच, रिस्ट वॉच के ब्रांड के बारे में सोचिए, आपके दिमाग में रोलेक्स, राडो, टाइटन ज़रूर आए होंगे। इसी तरीके से कोई कोल्ड ड्रिंक के बारे में सोचिए, कोको कोला, पेप्सी, ये सब ज़रूर आया होगा आपके दिमाग में। सवाल ये नहीं है कि आपके दिमाग में ये सारे ब्रांड्स क्यों आए, सवाल ये है कि ये ब्रांड्स आखिरकार कैसे कर लेती हैं कि उनका नाम हमारे दिमाग में छप जाता है। इसका जवाब सिर्फ मार्केटिंग, कमर्शियल्स, एडवर्टीजमेंट नहीं है। अगर एडवर्टीजमेंट, मार्केटिंग, कमर्शियल्स ये सारे अगर सिर्फ जवाब होते तो आपके दिमाग में फरारी, रोल्स रॉयस, लैम्बोर्गिनी आपके दिमाग में कभी नहीं रहते हैं, क्योंकि ये गाड़ियाँ तो रोड पे भी बहुत रेयर केस में दिखाई देती हैं। ये कंपनीज, ये ब्रांड्स आपके दिमाग में इस वजह से छप गए हैं क्योंकि इन्होंने आपके जीवन में या इनके customers के जीवन में वैल्यू क्रिएट की है। आज तीन तरीके की वैल्यू आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आप भी इसी तरीके से अपने बिजनेस में वैल्यू क्रिएट करके अपने कस्टमर के दिमाग में एकदम से छप जाए। तो पहला है इमोशनल वैल्यू। कम ऑन, क्या? Emotional value.
Emotional value.
Come on, emotional value.
Emotional value.
Emotional value तब क्रिएट होती है जब आपके customers आपसे या आपके ब्रांड से इमोशनली बाउंड हो जाए। आपका ब्रांड, आपकी कंपनी या आप आपके customers के लिए एक एस्पिरेशन बन जाते हैं, एक बिलीफ बन जाते हैं। एप्पल एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है इसका। एप्पल ने अपने कस्टमर को ऐसे जोड़े रखा है कि आपने सुना होगा कि एप्पल के कुछ कुछ खास customers जो होते हैं ना, एकदम लॉयल customers, उनको एप्पल शीप्स भी कहा जाता है। वो कहते हैं कि एप्पल ही अच्छा, आईफोन ही अच्छा, आईओएस ही अच्छा, एंड्रॉयड वगैरह सब बेकार। जैसे ही आईफोन लिया, सेल्फी का मतलब ऐसे नहीं होता, सेल्फी का मतलब मिरर सेल्फी, सबको पता चलना चाहिए कि भाई आईफोन लिया है। ये वैल्यू है एप्पल की, आईफोन की। I message, I message आपने सुना होगा कि अमेरिका में I message, जिस तरीके से आज हम हिंदुस्तान में व्हाट्सएप इस्तेमाल करते हैं, अमेरिका में 50% लोग अमेरिकन्स I message इस्तेमाल करते हैं। अब I message से कस्टमर की लॉयल्टी इतनी ज़्यादा है, इमोशनली इतना अटैच इतना अटैचमेंट है कि वो लोग, जो लोग I message में नहीं है ना, जो लोग एंड्रॉयड में है, उनको अपना दोस्त भी नहीं बनाते। तो यह है इमोशनल अटैचमेंट, वो लोग इमोशनली बाउंड है, इमोशनली बाउंड है अपने ब्रांड से। इसी तरीके से पतंजलि, पतंजलि के customers भी अपने जो ब्रांड है पतंजलि ब्रांड से इमोशनली बाउंड है। ये पतंजलि ब्रांड नेशनल सेंटिमेंट्स पर निर्भर है, इमोशनली बाउंड है। पतंजलि के जो प्रोडक्ट्स होते हैं ये वही लोग खरीदते हैं जो उनसे इमोशनली अटैच्ड हैं। ये सारे जो इमोशंस हैं ना, ये इमोशनली बाउंड होते हैं। ये कंपनी से हमारे customers को जोड़े रखता है। अब ये इमोशनल वैल्यू क्रिएट कैसे होती है? पूछो कैसे होती है?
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 अरे बताओ बताओ,
अरे बताओ बताओ,
अरे बताओ बताओ,
कैसे क्रिएट होती है?
कैसे क्रिएट होती है?
कैसे क्रिएट होती है?
अच्छा मैं बताऊं?
हाँ,
ठीक है बताता हूं। देखो ये इमोशनल वैल्यू डिपेंड करता है कि आप अपने customers को कैसे ट्रीट करते हो, आपके ब्रांड की स्टोरी क्या है, आपके ब्रांड का लोगो, विजुअल डिज़ाइन भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एक स्ट्रेटेजिक मैसेज और इंस्पायरिंग नैरेटिव्स एक इमोशन डिलीवर करता है। लेकिन ये वैल्यू, ये वैल्यूज़ तब तक काम नहीं करेगी जब तक कि आप इन इमोशनल वैल्यू और आपके जो कस्टमर जो एक्सपीरियंस है उनको मैच नहीं कर देते। और भी ढेर सारे तरीके हैं इमोशनल वैल्यू क्रिएट करने के, पता लगाओ, नीचे कॉन्टैक्ट नंबर है, फ़ोन करो और पूछो कि भाई मैं अपने ब्रांड में इमोशनल वैल्यू किस तरीके से लाऊं, किस तरीके से क्रिएट करूं। आगे बढ़ते हैं सेकंड वैल्यू पे, परफॉर्मेंस वैल्यू। कम ऑन, क्या performance value?
Performance value,
Come on, फिर से performance value.
Performance value,
Toyota Fortuner और टोयोटा इनोवा के कस्टमर से एक बार जाके पूछो कि आपने ये गाड़ी क्यों ली। उनके customers आपको परफॉर्मेंस वैल्यू के बारे में अच्छे से बता देंगे। इनोवा के customers बोलते हैं, यार रिजवान भाई, यार इसका इंजन 10-10 साल तक खुलता नहीं, क्या परफॉर्मेंस है, क्या रिलायबिलिटी है। कम ऑन, क्या परफॉर्मेंस है।
परफॉर्मेंस है,
कम ऑन, फिर से क्या परफॉर्मेंस है, एक नंबर परफॉर्मेंस मुंबई की भाषा में।
परफॉर्मेंस है,
कम ऑन, क्या एक number Performance.
एक number performance.
Performance value तब क्रिएट होती है जब आपके customers आपके प्रोडक्ट या सर्विस के परफॉर्मेंस, क्वालिटी, रिलायबिलिटी, ड्यूरेबिलिटी से आपका कस्टमर खुश है, वो परफॉर्मेंस वैल्यू है। भले ही से आपका जो प्रोडक्ट है वो दिखने में इतना एस्पायरिंग ना हो, इतना खूबसूरत ना हो, लेकिन फिर भी उसकी जो परफॉर्मेंस है दमदार है, तब क्रिएट होती है परफॉर्मेंस वैल्यू। जैसे डाइकिन, डाइकिन एसी का आपने देखा होगा, दिखने में इतनी ब्यूटीफुल नहीं लगती लेकिन परफॉर्मेंस ज़बरदस्त है। मित्सुबिशी एसी सेम, दिखने में इतना इंस्पायरिंग नहीं लगता, इतना बहुत ज़्यादा खूबसूरत नहीं लगता कि देख के ऐसा लगे कि वाह क्या एसी है, लेकिन जब उसकी जो ठंडक जब लगती है ना बदन पे, वो लगता है कि परफॉर्मेंस है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर बोलूँ, अगर आप एक टीचर हैं और आपको अपनी कॉलेज की, अपनी स्कूल की या अपना जो कोचिंग क्लासेस है उसके परफॉर्मेंस को थोड़ा अच्छा करना है, दमदार करना है, ताकि लोग जब भी आपके कॉलेज के बारे में, स्कूल के बारे में या कोचिंग क्लासेस के बारे में जब कोई सोचे तो उनका ऐसा लगे, उनको ऐसा लगे कि यार अपने बच्चों को इसी में डालो, यहीं पर बहुत हमारा बच्चा जो है परफॉर्मिंग हो जाता है, बहुत अच्छी कॉलेज है। ये कैसे होगा? आपके इंफ्रास्ट्रक्चर पर अब जब आप ध्यान दोगे तब होगा। यस और no?
Yes.
Come on, one more time, yes और नो?
Yes.
कम ऑन, एक बार और जरा चिल्ला के, यस और नो?
Yes.
नो, नहीं, बिल्कुल नहीं होगा। आपको अपनी कॉलेज की परफॉर्मेंस या कोचिंग क्लासेस को अगर परफॉर्मेंस दमदार करनी है तो आप इंफ्रास्ट्रक्चर पे ध्यान नहीं देंगे, एजुकेशन के सिस्टम पे ध्यान देंगे। अगर मैं बोलूं डॉक्टर विवेक बिंद्रा आपकी हेल्प करेंगे इसके अंदर, यहां तक के ये जो बड़े-बड़े बिलियनर्स हैं, ये लोग आपके कॉलेज के या कोचिंग क्लासेस के या स्कूल के बच्चों का माइंडसेट अपग्रेड करें। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के स्किल्स भी चाहिए, ये मिल जाए डॉक्टर विवेक बिंद्रा जी से, आपकी स्कूल या कॉलेज या कोचिंग क्लास एक परफॉर्मिंग एजुकेशन बन जाए आपके स्टूडेंट्स के लिए। आपके स्कूल या कॉलेज से बच्चे जब निकल कर अपर एजुकेशन के लिए जाएंगे तो उनका अपना एक अलग ही रॉग होगा। क्या वो आपके स्कूल से हैं जिसके स्कूल या कॉलेज में डॉक्टर विवेक बिंद्रा और ये बड़े-बड़े लोग ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स सिखाते हैं, तो कैसा होगा? आपके कॉलेज के ब्रोशर में ये जो बड़ी-बड़ी कंपनीज के जो सीईओज हैं, एमडीज हैं, इनके फोटोज और आपका नाम, आपकी कॉलेज का नाम उससे जुड़ जाए तो कैसा रहेगा? नीचे कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप अभी डायल करो और पूछो ये कैसे होगा। तो ये है performance value. Come on, performance value.
Performance value.
आगे बढ़ते हैं तीसरी वैल्यू पर, financial value. Come on,
Financial value.
आप बोलिए, मुझे पता है आप नहीं बोलेंगे। कम ऑन, क्या है? फाइनेंशियल वैल्यू है।
Financial value.
क्या आपके बिजनेस में आप फाइनेंशियल वैल्यू दे रहे हो? फाइनेंशियल वैल्यू क्रिएट कर सकते हैं अलग-अलग डिस्काउंट्स, या अलग अलग स्कीम्स देकर। इसमें आपका प्रोडक्ट ज़रूरी नहीं है कि बहुत ज़्यादा रिलायबल हो, बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो, या वो एकदम बेस्ट इन क्लास हो, टॉप नॉच हो। ज़रूरी नहीं है फाइनेंशियल वैल्यू जब आप देते हो अपने customers को, ये सब ज़रूरी नहीं है। लेकिन सस्ता और अच्छा, जैसे क्या शाओमी, रेडमी, शाओमी के जो फ़ोन्स होते हैं सस्ते और अच्छे होते हैं, क्वालिटी भी मतलब अच्छी होती है, लेकिन फाइनेंशियल वैल्यू पर वो ज़्यादा फोकस करते हैं। जिसके पास एक्सेसिबिलिटी नहीं है महंगे फ़ोन्स लेने की, वो लोग रेडमी, शाओमी इन सब से भी बहुत अच्छे से काम चला सकते हैं। मारुति सुजुकी बहुत अच्छा फाइनेंशियल वैल्यू प्रोवाइड करता है, सर्विसेज इसकी बहुत अच्छी है, लेकिन प्राइस एक्सेसिबल है, कोई भी इसको अफोर्ड कर सकता है। आप भी इस पर ज़रूर काम कीजिए। इन तीनों वैल्यूज़ में से आप अपने बिजनेस में कॉम्बिनेशंस भी ले सकते हैं। ज़रूर इस पर काम कीजिए अपने बिजनेस में। आप यहाँ तक रुके हैं इतने आखिर तक, मैं आपको एक बोनस, एक वैल्यू बोनस, मेरी तरफ से भी कुछ ना कुछ वैल्यू होनी चाहिए, तो एक बोनस वैल्यू आपके लिए दे रहा हूँ जिसको बोलते हैं रिलेशनल वैल्यू। कम ऑन, क्या
Relational value.
Relational value? देखो, ये रिलेशनल वैल्यू और इमोशनल वैल्यू दोनों काफ़ी अलग है एक दूसरे से, कंफ्यूज नहीं होना। रिलेशनल वैल्यू एक ऐसी वैल्यू है जहां पर आप अपने customers से कनेक्टेड हैं। अगर कस्टमर ने कोई चेंज के बारे में अपील की है तो आप उस चेंज को बहुत ही जल्दी अप्लाई करते हो, एग्जीक्यूट करते हो उस चेंज को अपने ब्रांड में या अपने सर्विसेज में, और आखिरकार ये चेंज आपके कस्टमर को एक डिलाइटफुल एक्सपीरियंस देता है। तो ये है रिलेशनल वैल्यू। ज़ारा इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। आपने देखा होगा कि ज़ारा के जो कपड़े होते हैं, अब जब ज़ारा में जाते हो तो ज़ारा के जो कपड़े होते हैं ढेर सारी वैरायटीज़ उनके पास ऑलरेडी होती है, लेकिन बाई चांस एक ऐसी वैरायटी या कोई ऐसा डिज़ाइन आपको स्टोर में नहीं दिखाई दी, और आप जब जाते हो काउंटर पे उसको बताते हो कि सर ये वाली जो ऐसी वाली जो मेरा दिमाग में है कि मुझे ऐसा वाला कुछ चाहिए, ये डिज़ाइन मुझे चाहिए, तो मैंने सुना है कि वो विद इन अ वीक वो डिज़ाइन वो डिज़ाइन के कपड़े हर एक आउटलेट में आपको ज़ारा के दिखने मिलेंगे। ये है रिलेशनल वैल्यू ज़ारा का अपने customers से। तो आप भी सोचिए कि आप इन चारों वैल्यू में से अपने बिजनेस में कौन सी इंप्लीमेंट करेंगे अच्छे से और अपने बिजनेस को अच्छे से आप ग्रो कर पाएँ। इन चारों वैल्यू का आप थोड़ा थोड़ा कॉम्बिनेशंस भी अप्लाई कर सकते हैं, जैसे मैंने पहले बोला था।
थोड़ा थोड़ा कॉम्बिनेशन जैसे आर्ट सिटी करती है, एप्पल करता है, टोयोटा करता है, मारुति सुजुकी करता है, बड़ा बिजनेस करता है। Emotional value, performance value, financial value और रिलेशनल वैल्यू। बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल है बड़ा बिजनेस इसका। बिजनेस का ब्रह्मास्त्र, business coaching program, life time membership, leadership funnel, बात ही अलग है। पड़े हो किस चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में। कम ऑन, पड़े हो
किस चक्कर में?
कोई नहीं है टक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में बड़ा बिजनेस के।
टक्कर में।
नीचे हेल्पलाइन नंबर है, आप कांटेक्ट कीजिए और पूछिए कि इन चारों वैल्यूज में जो है आपको बड़ा बिजनेस क्या वैल्यू प्रोवाइड करता है और आपके बिजनेस में ये वैल्यूज आप किस तरीके से इंप्लीमेंट कर सकते हो ताकि आपके बिजनेस में ये क्रिएट हो और आपका जो कस्टमर, जैसे वो बोला ना मैकडोनल्ड्स, पिज़्ज़ा हट आपके दिमाग में छप चुके हैं, बिल्कुल इसी तरीके से आपका नाम या आपकी सर्विसेज का, आपके ब्रांड का नाम छप जाना चाहिए आपके customers में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो या थोड़ी सी भी लर्निंग्स मिली हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब तो आपने अब तक किया, कर ही लिया होगा, लेकिन अगर नहीं किया है तो अभी के अभी सब्सक्राइब करो। आपकी जो यूट्यूब फीड्स है उसमें भी जब वैल्यूएबल कंटेंट आएंगे तो आपकी ज़िंदगी में भी वैल्यूज़ आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए और बेल आइकन दबाने के लिए आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।